नमस्कार दोस्तो घरेलू नुस्खे यूट्यूब चैनल में दोस्तो आपका स्वागत है दोस्तो आज हम आपके लिए एक ऐसा नुस्खा लाए हैं जिससे आपके बाल काले होने के साथ साथ बाल इतने लंबे होंगे कि लोग देखते रह जाएंगे और वो भी एक मामूली चीज से जिसके लिए आपको ज़्यादा पैसे खर्च नहीं करने पड़ेंगे और आपके बाल लंबे काले घने होते चले जाएंगे तो चलिए आपको बताता हूँ इसके लिए आपको करना क्या है लेकिन दोस्तो इससे पहले अगर आपनी मेरे चैनल को भी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर करें और उसके साथ साथ बेल आइकन पर ज़रूर कलिक करें ताकि नए नोटिफिकेशन के साथ आपक नए वीडियो का पता चलता रहे हैं दोस्तो बालों को लंबे काले तथा घने करने के लिए अपने बालों की देखबाल के साथ कुछ एक्स्ट्रा प्रोटीन वाइटेमिन्स देने होते हैं जिससे बालों की ग्रोध तेज हो और बाल काले घने बने रहे हैं इसके लिए आप उसका तीन चमच जूस निकाल लें और अद्रक के रस में एंटी इंफलामेटरी प्रपर्टी पाई जाती है जो बालों को रूट से जड़ से मजबूत करता है और बालों को फंगल इंफेक्शन से भी दो रखता है और बाल हमारे मजबूत बनते चले जाते हैं दोस्तो अगली चीज है दो चमच अलोवरस जल अलोवरस जल में प्रोटीन बहुत बड़ी मात्रा में पाया जाता है जो बालों को प्रोटीन प्रोवाइड करके बालों को घना बनाता है और बालों को मोटे घने बनाता है जिससे आपके बाल तूटते नहीं है और हलके नहीं होते अगली चीज है almond oil भी इस paste में आपको दो चमच almond oil mix करना है क्योंकि almond oil में vitamin D, magnesium, phosphorus, zinc पाया जाता है जो आपके बालों को काला बनाई रखने में आपकी help करता है दोस्तो अगली चीज है दो चमच प्याज का darus दोस्तो 15 करस आपके बालों के लिए बालों के blood circulation को fast करके बालों की growth को भी fast करता है और बालों को काले होने से बालों के सफेध होने की problem को दूर रखता है और आपके बाल हमेशा के लिए काले बने रहते हैं दोस्तो इन सबी चीज़ों को आपस में मिक्स करके एक पेस्ट बना लें और कोटन की साहिता से बालों की स्केल्प में इसे लगा कर कोटन की साहिता से मसाज करें और इसे अपने बालों में दो घंटे के लिए लगा रहने दें और दो घंटे बाद किसी भी नॉर्मल आयरवेदिक शैंपू से अपने बालों को वोश कर लें अगर आप वीक में एक बार इस उपाय को करते हैं तो आपके बाल हमेशा के लिए काले रहेंगे घने रहेंगे और बाल बहुत ही जल्दी लंबे बढ़ते चले जाएंगे तो दोस्तो ये था आज का नुस्खा बहुत ही आसान नुस्खा है इसे करके आप अपने बालों के उपर बहुत ही जल्दी फर्क देख सकते हैं तो दोस्तो आज के लिए इतना ही कल फिर मैं एक नया नुस्खा नया उपाय ले कराऊंगा तब तक के लिए मेरे चानल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूले थैंक यू